तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका टेक्निकल वर्क यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ, अगर आपका Submersible Pump या Motor Starter panel बार बार ट्रिप हो रहा है तो इस वीडियो की सहायता से आप अपने Starter panel को रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसमें वायर देखते हैं। ये जो आपको वायर दिखाई दे रही है 3 फेज सप्लाई है, जो कि इस रिले के ऊपर टर्मिनल पर कनेक्ट हो रखी है। ये जो नीचे आपको वायर दिखाई दे रही है वो Submersible Pump की है, 3 वायर। अगर आपका Starter panel किसी दूसरे टाइप का है या फिर Starter panel से कोई Motor कनेक्ट हो रखी है या फिर Sump pump कनेक्ट हो रखा है तो आप इस वीडियो की सहायता से उसे रिपेयर कर सकते हैं, बार बार ट्रिप होने वाली प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले हमें Starter panel पर ये चेक करना है, जो भी इसके अंदर वायर कनेक्ट हो रखी है कोई वायर लूज़ तो नहीं है या 3 फेज सप्लाई प्रॉपर आ रही है कि नहीं आ रही है। कभी कभार क्या होता है वायर लूज़ होती है, जिससे क्या होता है Motor 2 फेज़ पर चल जाती है। इसकी वजह से क्या है Motor पर लोड पड़ता है और वो लोड होने की वजह से क्या होता है रिले इसको ट्रिप करवाती है, जिससे कि बार बार हमारा जो रिले है वो ट्रिप होने लग जाता है, हमारा पैनल Starter panel ट्रिप होने लग जाता है। तो आपको क्या करना है, जितने भी इसमें वायर कनेक्ट हो रखे हैं उसको अच्छे तरह से टाइट कर देना है और चेक कर लेना है कोई भी वायर इसमें लूज़ तो नहीं है या 3 फेज सप्लाई जो कनेक्ट हो रखी है लूज़ तो नहीं है। इससे क्या होगा, बार बार ट्रिप होने वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर ये सब करने के बाद भी आपका Starter panel बार बार ट्रिप हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपकी जो Motor लगी हुई है, Submersible Pump लगा है या Sump pump लगा हुआ है, उसका लोड चेक करना है कितने एम्पियर लोड पर चल रहा है, उसके हिसाब से फिर रिले की सेटिंग करनी है, जिससे कि आपका ट्रिपिंग वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो रिले की सेटिंग कैसे करनी है उसके बारे में बताता हूँ। देखिए यहाँ पर जो हमारा पैनल है, रेड वाला ऑफ के लिए और ग्रीन वाला ऑन के लिए। तो यहाँ पर पहला वाला ऑन है और दूसरा वाला ऑफ के लिए, तो ऑन कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर कॉन्टेक्टर जो है वो होल्ड हो चुका है। अब हमें ये चेक करना है कि ये जो हमारा साढ़े सात एच पी का जो Submersible Pump है वो कितना एम्पियर लोड करंट लेता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे एम्पियर पे सेट कर दिया क्लैम्प मीटर को, और यहाँ पर देखिए रेड वाले वायर पे चेक करते हैं। तो यहाँ पर जो रेड वाली वायर है सबमर्सिबल की, इसमें जो लोड चल रहा है वो 12.7 एम्पियर के आसपास चल रहा है। अब हम इसी तरह इसकी जो दूसरी वाली वायर है, यहाँ पर आपको येलो वाली वायर दिखाई दे रही है बीच वाली, इस पर हम इस पर लगा के चेक करते हैं क्लैम्प मीटर को। तो यहाँ पर जो इसका लोड है वो ग्यारह पॉइंट सात एम्पियर के आसपास चल रहा है। और तीसरी जो ब्लैक वाली वायर दिखाई दे रही है इस पर भी हम चेक करते हैं। तो यहाँ पर जो इसका लोड चल रहा है वो साढ़े ग्यारह, ग्यारह पॉइंट पाँच के आसपास चल रहा है। तो जो हमारा साढ़े सात एच पी का जो Submersible Pump है वो साढ़े ग्यारह से बारह एम्पियर के आसपास ही करंट लेता है। यहाँ पर जो इसका लोड दिखाई दे रहा है लास्ट बारह पॉइंट सात तक जा रहा है। तो यहाँ पर जो रिले की सेटिंग है ऊपर आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर जो सेट पॉइंट है यहाँ पर तेरह से स्टार्ट ही हुआ है। तो यहाँ पर मैंने इसका सेट पॉइंट भी तेरह पे रख रखा है। अगर यहाँ पर हमारी Submersible Pump तेरह से चौदह एम्पियर के बीच में करंट लेती तो यहाँ पर जो इसका सेट पॉइंट है वो चौदह पे रखना होता है। तो इसी तरह आपको क्या करना है, अपनी Motor का लोड चेक करना है कि वो कितने एम्पियर लोड करंट ले रही है। इसके सेट पॉइंट को बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर जो आपको नोब दिखाई दे रही है इसको आगे की तरफ कर देना है। जितने एम्पियर पे हमें सेट करना है उस हिसाब से हम इसे बढ़ा सकते हैं। बात करते हैं आपके पास क्लैम्प मीटर नहीं है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो नोब दिखाई दे रही है इसके सेट पॉइंट को एक से दो एम्पियर बढ़ा देना है।
इसके सेट पॉइंट बढ़ाने से क्या होगा, जो मोटर बार बार ट्रिप हो जा रही थी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों इसी तरह आप भी अपने रिले की सेटिंग को बढ़ा के जो ट्रिपिंग वाली प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको रिले की सेटिंग करने में प्रॉब्लम आ रही है या ये प्रॉब्लम हो रही है कि इसका जो सेट पॉइंट है वो कितना रखना है, तो इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली इलेक्ट्रिकल की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।